नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज कुमार, आप देख रहे हैं SHEKHAWATI KI JHALAK। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 के लिए मतदान 25 नवंबर को हो चुका है। आज 6 दिन मतदान को बीत चुके हैं और 3 नवंबर को मतगणना होनी है, परिणाम आने हैं। इसी बीच कल ब-, बड़े मीडिया हाउसों के द्वारा जारी किए गए एग्जिट पोल भी आ गए। एग्जिट पोल में कहीं किसी चैनल ने भाजपा की सरकार बनते हुए दिखाई है तो किसी ने कांग्रेस की सरकार बनते हुए दिखाई है। लेकिन इस बीच एक चर्चा है कि इस बार के चुनाव के समीकरण समझ में नहीं आ रही हैं। बहुत सी सीटें ऐसी हैं जो त्रिकोणीय या चतुष्कोणीय मुकाबले में उलझी हुई हैं। इसी के संदर्भ में हम अगर शेखावाटी की बात करें और शेखावाटी में भी कुछ ऐसी सीटें हैं जो त्रिकोणीय मुकाबले में फंसी हुई है, और इसी के संदर्भ में आज हम बात करते हैं झुंझुनू जिले की। झुंझुनू जिले की बात करें तो एग्जिट पोल में ऐसा बताया गया है कि 2 सीटें भाजपा तो 5 सीटें कांग्रेस के खाते में जा सकती हैं, लेकिन हम विस्तार से एक एक सीट पर बात करेंगे और आपको समझाएंगे कि किस तरीके का परिणाम 3 नवंबर को जब मतगणना होगी उसमें आएंगे। हम शुरू में बात करते हैं झुंझुनू विधानसभा क्षेत्र की। झुंझुनू विधानसभा क्षेत्र कांग्रेस का गढ़ रहा है। यहाँ सुमित्रा सिंह एक बार bjp से चुनाव जीती हैं तो एक बार मूल सिंह शेखावत उपचुनाव में bjp से चुनाव जीते, जीते हैं। बाकी ये भाजपा का, भाजपा के बजाय या भाजपा का इतनी अच्छी सफलता नहीं मिली है। बाकी ये कांग्रेस या, या कहूँ तो ओला परिवार का गढ़ रहा है। इस बार के चुनाव की बात करूँ तो इस बार का चुनाव कांग्रेस bjp में सीधा न होकर के राजेंद्र भामू जिसने भाजपा से बगावत की ने इन्हें त्रिकोणीय बता दिया। और लगातार ये चुनाव इस तरीके से बना हुआ था कि जब चुनाव की घोषणा हुई और जब बृजेंद्र ओला को ब-, कांग्रेस की टिकट मिली, bjp की टिकट बबलू चौधरी को मिली, उसके बाद ये कहा जा रहा था कि बबलू चौधरी श-, बबलू चौधरी कमजोर प्रत्याशी हैं और इसके बीच राजेंद्र भामू ने बगावत कर दी है तो बृजेंद्र ओला सीधा सीधा चुनाव जीत रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से राजेंद्र भामू ने अपने चुनाव का निर्दलीय होकर अपने चुनाव का मैनेजमेंट किया एवं कमजोर स्थिति में होकर bjp के प्रत्याशी राज-, बबलू चौधरी भी जिस तरीके के चुनाव का मैनेजमेंट करते हुए नजर आए और अपने पक्ष में लोग, अपने पक्ष में लोगों को करते हुए नजर आए, तो चुनाव धीरे-धीरे चुनाव अच्छा, अच्छा दिलचस्प बनता गया। और इसी बीच ये भी कई बार खबरें आई, कभी कहा राजेंद्र भामू जीत रहा है, कभी कह रहे हैं बृजेंद्र ओला जीत रहा है, कभी कह रहे हैं बबलू चौधरी जीत रहा है। लेकिन इसके कुछ समीकरण ऐसे हैं कि कांग्रेस की जीत के सबसे बड़ा कारण माना, माना जाता है कि जो नगर परिषद क्षेत्र है झुंझुनू नगर परिषद, उसमें जो मुस्लिम वोट बैंक है, ये कहूँ कि पूरी विधानसभा में लगभग पैंसठ हजार के आसपास मुस्लिम मतदाता, जिनकी पचास हजार के आसपास पोलिंग होती है, वो एक मतदाता कांग्रेस की तरफ लामबंद होकर पड़ता है। लेकिन जिस तरीके की कांग्रेस के वोट बैंक में राजेंद्र भामू ने जिस तरीके से सेंध लगाई है और बबलू चौधरी, बबलू चौधरी अपनी पार्टी के जो मूल कार्यकर्ता थे उनको बचाने में कहीं ना कहीं बचा नहीं पाए और वो भी bjp की bjp के बजाय राजेंद्र भामू की तरफ नजर आते हैं। तो इसमें ये लग रहा है कि ये चुनाव कांग्रेस के ब्रजेंद्र ओला और निर्दलीय राजेंद्र भामू के के बीच में नजर आ रहा है और कहीं ना कहीं इसमें कड़ी टक्कर के बीच एक छो, छोटे मार्जिन से कांग्रेस के प्रत्याशी ब्रजेंद्र ओला चुनाव जीतते हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही बात करें मंडावा विधानसभा क्षेत्र की, तो मंडावा विधानसभा क्षेत्र में bjp के प्रत्याशी थे सांसद नरेंद्र कुमार, तो कांग्रेस की प्रत्याशी थी वर्तमान विधायक रीटा चौधरी। इसके बीच जब भाजपा ने नरेंद्र खीचड़ को प्रत्याशी बनाया था, उस समय नरेंद्र खीचड़ काफी आगे थे, वो चुनाव जीतते हुए नजर आए थे। लेकिन धीरे धीरे जिस तरीके की वोटों को या अपने प्रत्याशियों को रीटा चौधरी एकजुट करते हुए नजर आई और उनको उन्होंने एक अपने चुनाव को जिस तरीके से मैनेजमेंट किया, उसमें कहीं ना कहीं अच्छी स्थिति में रीटा चौधरी। और इस समय चुनाव की ये स्थिति है कि रीटा चौधरी के समर्थक कह रहे हैं कि रीटा चौधरी पंद्रह हजार चुनाव से पंद्रह हजार वोटों से चुनाव जीत रही है, तो कहीं राज bjp और नरेंद्र खिचड़ के समर्थक कह रहे हैं कि पांच हजार के आसपास के मुकाबले में हम चुनाव जीत रहे हैं। लेकिन जब हम देखें कि दोनों ही इनके पहले चुनाव की स्थिति देखें रीटा चौधरी और नरेंद्र खीचड़ की, तो इनमें जब भी चुनाव होता है एक नजदीकी मामले में चुनाव होता है। लेकिन इस बार का एक ट्रेंड देखें हम कि पूरे राजस्थान में हम देखें तो एस सी एस टी समुदाय जो धीरे धीरे बीएसपी कांग्रेस से छिटक करके बीएसपी या आजाद पार्टी की तरफ से मूव कर रहा था, वो इस बार अचानक फिर से कांग्रेस की तरफ शिफ्ट हुआ। इसके साथ ही जो सरकारी कर्मचारी है, जो ओपीएस है, ओपीएस की वजह से सरकारी कर्मचारियों का साइलेंट वोटिंग इस बार पूरी वोटिंग के लगभग 20-25 के प्रतिशत के आसपास हुई है, उसकी वजह से कहीं से कहीं नजर आ रहा है। लेकिन इस कड़े मुकाबले में मेरे मानना यह है कि कड़े मुकाबले में कहीं ना कहीं दो तीन हजार के डिफरेंस में नरेंद्र खीचड़ चुनाव जीत सकते हैं। इसके साथ ही हम बात करें नवलगढ़ विधानसभा क्षेत्र की, तो नवलगढ़ विधानसभा क्षेत्र में सीधा सीधा पूरा सा ऐसा पूरे एक ऐसी आवाज आ रही है कि इस बार नवलगढ़ में बदलाव हो रहा है और जो सत्तर साल में नहीं हुआ कि वहाँ bjp का कमल नहीं खिला, वो इस बार कमल खिलता हुआ बता रहे हैं। वहाँ बता रहे हैं कि लोग कह रहे हैं कि पचास साठ पचास साठ हजार तो नहीं, लेकिन बीस तीस हजार के आसपास विक्रम जाखल चुनाव जीत सकते हैं। लेकिन मेरा मानना यह है कि दोनों के बीच नजदीकी मुकाबला और नजदीकी मुकाबले में विक्रम जाखल भी चुनाव निकाल सकते हैं और राजकुमार शर्मा भी निकाल चुनाव निकाल सकते हैं। इसके साथ ही बात करें उदयपुरवाटी विधानसभा क्षेत्र की, तो उदयपुरवाटी विधानसभा क्षेत्र की बात करूं कि उदयपुरवाटी में bjp के प्रत्याशी थे। उदयपुरवाटी विधानसभा क्षेत्र वैसे बात करूं तो लगातार पूरे राजस्थान में चर्चा रहा है कि यहाँ बीएसपी के विधायक राजेंद्र गुड़ा लगातार कभी कांग्रेस, कभी बीएसपी से कांग्रेस में जाना, कभी कांग्रेस के खिलाफ बोलना, कभी पायलट के खिलाफ बोलना, कभी कभी पायलट के साथ कांग्रेस पर वो आरोप लगाना, कभी मुख्यमंत्री पर आरोप लगाना, कभी लाल डायरी के माध्यम से पूरे प्रदेश में चर्चा का विषय थे। bjp के प्रत्याशी पूर्व विधायक शुभकर्ण चौधरी, भाज, भाजपा के प्रत्याशी, इसके साथ ही कांग्रेस के पूर्व प्रत्याशी भगवान राम सैनी और इसके साथ ही बात करूं तो शिवसेना से चुनाव लड़ रहे थे इस बार पूर्व वर्तमान विधायक राजेंद्र गुड़ा। तो इसके बीच वही चुनाव था पिछले वाला। इस चुनाव में इस बार कुछ खास बातें ये थी कि दो उदयपुरवाटी विधानसभा क्षेत्र में दो मुख्य वोट बैंक है, एक जाट समुदाय और एक सैनी समुदाय। जाट समुदाय के लगभग पचपन हजार के आसपास वोट है, जिनमें से मानना ही है कि लगभग अस्सी हजार, चालीस हजार के आसपास वोट पोल होते हैं, जिसमें मैं ये मानूं तो तीस हजार वोट कहीं ना कहीं शुभकर्ण चौधरी के खाते में, तो पाँच छह हजार वोट कांग्रेस के खाते में यानी भगवान राम सैनी के खाते में जा सकते हैं, तो चार पांच हजार वोट राजेंद्र गुड़ा जो उनके व्यक्तिगत लाइजन की वजह से उनके खाते में जा सकते हैं। इसके साथ ही एक सैनी सैनी बड़ा वोट बैंक है जिसके पिचहत्तर हजार के आसपास के आसपास वोट बैंक। और जैसे ही अशोक गहलोत यहाँ सभा करके गए और उन्होंने कहा कि यहाँ से भगवान राम सैनी चुनाव लड़ रहा है, यहाँ से अशोक गहलोत चुनाव लड़ रहा है, या मैं उदयपुरवाटी को गोद लेता हूँ, यहाँ ये मान लो कि अशोक गहलोत काम करेगा। इसके बाद सैनी मतदाता कहीं ना कहीं कांग्रेस की तरफ लामबंद होता हुआ नजर आया। और सैनी मतदाता के साथ साथ ही राजेंद्र गुड़ा जो शिवसेना के प्रत्याशी, उनका जो मूल वोट बैंक था एस सी, एस टी और माइनॉरिटी, वो भी कहीं ना कहीं शिव से राजेंद्र गुड़ा से कांग्रेस की तरफ शिफ्ट होता हुआ नजर आया। इसके साथ इसके अलावा उदयपुरवाटी विधानसभा क्षेत्र के इस बार के इस बार के हालात ये है कि शुभकर्ण चौधरी और कांग्रेस के प्रत्याशी भगवान राम सैनी में कड़ी टक्कर है। ये वो जो राजेंद्र गुड़ा है वो तीसरे नंबर पर नजर आ रहे हैं। इसके इसके कड़े मुकाबले में मेरा मानना यह है कि कांग्रेस के भगवान राम सैनी चुनाव जीत सकते हैं। इसके साथ ही बात करें खेतड़ी विधानसभा क्षेत्र की, तो खेतड़ी विधानसभा क्षेत्र में खेतड़ी विधानसभा क्षेत्र ऐसा है कि खेतड़ी विधानसभा क्षेत्र में पिछली बार के प्रत्याशी रहे भाजपा के इंजीनियर धर्मपाल गुर्जर को भाजपा ने फिर मौका दिया, क्योंकि उन्होंने नजदीकी मुकाबले में पिछली बार का चुनाव हारा था नौ सौ वोटों के आसपास। और अचानक भाजपा की उन्हीं उन्हीं के परिवार की उन्हीं की भतीजी अचानक कांग्रेस में गई मनीषा प्रधान, और उनको उनको कांग्रेस ने मौका दिया। इसी बीच उनके अप, अपने खुद के विधायक और सीएम के सलाहकार जीते डॉक्टर जितेंद्र सिंह का कांग्रेस ने टिकट काटा। इसके बाद जो जितेंद्र सिंह के समर्थक थे वो कहीं ना कहीं भाजपा के प्रत्याशी की ओर शिफ्ट हुए। और इसमें एक बात और भी है कि हर बार ऐसा होता है कि जैसे गुज्जर परिवार में कहीं ना जो दाताराम पूर्व विधायक दाताराम जी और धर्मपाल है, उनका परिवार में से bjp किसी एक को टिकट देती है और एक परिवार की या तो चुनाव लड़ता सामने या भीतरघात होती है। इस बार दोनों परिवारों में आमने सामने का चुनाव था। और इसके साथ ही बीएसपी के उम्मीदवार मनोज घुमरिया जो पिछले एक डेढ़ साल से काफी एक्टिव थे वो भी बीच में थे, बीच में अच्छी वोटों में सेंध लगाए हुए थे। तो इस खेतड़ी में नजर आ रहा है कि इस बार bjp के प्रत्याशी इंजीनियर धर्मपाल गुर्जर एवं बीएसपी के मनोज घुमरिया के बीच चुनाव हो रहा है। कांग्रेस के प्रत्याशी मनीषा गुर्जर तीसरे स्थान पर नजर आ रही है। इसे इसकी बात करें तो खेतड़ी में बीएसपी bjp के इंजीनियर धर्मपाल गुर्जर जीतते हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही बात करें सूरजगढ़ विधानसभा क्षेत्र के, सूरजगढ़ में bjp के प्रत्याशी थी पूर्व सांसद रही संतोष अहलावत, तो कांग्रेस के प्रत्याशी पूर्व विधायक श्रवण कुमार थे। दोनों के बीच कड़ी टक्कर के बीच चुनाव हुआ। कहीं कहीं कांग्रेस के समर्थक या श्रवण कुमार के समर्थक करें कि विधायक, हमारे विधायक कांग्रेस के कार्यकर्ता चाहे हारे चाहे जीते, श्रवण कुमार को विधायक जी ही कहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि विधायक जी बीस हजार से ऊपर चुनाव जीत रहे हैं, तो bjp के समर्थक या संतोष अहलावत के समर्थक कह रहे हैं कि सं-, संतोष मैडम पंद्रह हजार के आसपास चुनाव जीत रही है। लेकिन मेरा मानना है कि दोनों में काफी नजदीकी मामला रहने वाला, नजदीकी चुनाव रहने वाला, और इस नजदीकी चुनाव में कहीं ना कहीं श्रवण कुमार भारी नजर आ रहे हैं, श्रवण कुमार चुनाव जीतते हुए नजर आ रहे हैं। तो मेरे हिसाब से मेरे को ये लग रहा है कि इस चुनाव में कहीं ना कहीं दो सीटें भाजपा के खाते में, तो चार सीटें कांग्रेस के खाते में, तो एक सीट कहीं किसी अन्य को मिलने की संभावना मेरे को नजर आ रही है। बाकी जब तीन तारीख को परिणाम आएंगे तब देखेंगे किसकी झोली में परिणाम आता है, किसके सर पर सरता, ताज सजता है।